देश दुनिया साहित्य या समाज, जहाँ होती है हर मुद्दे पर बात। विचार है, विमर्श है, हल है, निष्कर्ष है, हर सवाल का हाजिर है जवाब। जिससे जुड़ा है परंपरा संस्कृति, samprati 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 samprati.
नमस्कार, मैं हूं रवि प्रकाश और यह कार्यक्रम है samprati. हम सब लोग जानते हैं कि कैंसर एक गंभीर बीमारी है और जब ये बीमारी हो जाती है तो कई तरह के सवाल मन में आते हैं कि इलाज कैसे होगा, ज़िंदगी कितनी बची है, क्या नई दवाइयाँ हैं, क्या किसी दूसरे देश में जाने से इलाज ये बीमारी ठीक हो जाएगी। इस तरह की कई बातें हमारे आपके मन में आती हैं और तभी हम कई बार डेविएट भी होते हैं, कई बार कई सारी चीज़ें सोचने लगते हैं। तो आज के कार्यक्रम में हम लोग बात करना चाहते हैं कैंसर के इलाज में जो रिसर्च हो रहे हैं उनका क्या बेनिफिट होगा कैंसर के इलाज में, या क्या हो रहा है, कौन से नए रिसर्च हुए हैं और आफ्टर ऑल जब कैंसर होता है तो उससे कैसे हमें लड़ाई लड़नी चाहिए। और इस पर बात करने के लिए मैं दो खास मेहमानों को बुलाया अपने स्टूडियो में। हम स्वागत करते हैं डॉक्टर मदन प्रसाद गुप्ता साहब का, जो मेडिका हॉस्पिटल में सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, और उनके बगल में डॉक्टर गुंजेश कुमार सिंह साहब का, जो मेडिका हॉस्पिटल में ही मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। आप दोनों झारखंड के जाने माने डॉक्टर हैं और मुंबई कैंसर सेंटर से भी जुड़े हैं। आप दोनों का वास्ता टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल से मुंबई से रहा है, ये बताना भी ज़रूरी होता है कि हम जैसे लोग जो रांची में रहते हैं उनके लिए टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई एक बड़ी जगह है जहाँ विश्वास कायम होता है। सर, आपसे करना चाहते हैं कार्यक्रम की शुरुआत कि ये जो रिसर्च को लेके बार बार बातें आती हैं कि क्लिनिकल ट्रायल्स नहीं होते अपने यहाँ इंडिया में, कम होते हैं, या जो रिसर्च है उसका बहुत फ़ायदा हमको नहीं हो पाता, तो किस तरह के रिसर्च हो रहे हैं दुनिया में और भारत में हम लोग किस स्थिति में कहाँ पे खड़े हैं?
तो रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट है कैंसर के डिटेक्शन में, प्रिवेंशन में और ट्रीटमेंट में, ताकि हम नई नई चीज़ों को जान पाएँ, नई नई चीज़ों से, टेक्निक से कैंसर का डिटेक्शन यानी कि पहचान पाएँ उसको, उनके क्या स्टेजेस हैं, डायग्नोसिस वगैरह में हेल्प करें, और उसके बाद में ट्रीटमेंट, बेहतर ट्रीटमेंट और क्या दे सकते हैं हम, लाइक सर्जरी में, कीमोथेरेपी में, टारगेटेड इम्यूनोथेरेपी में रिसर्चेस काफ़ी हो रहे हैं। इंडिया में रिसर्च अभी काफ़ी कम हो रहे हैं। एक तो बात यह है कि इंडिया में डॉक्टर के जो रेशियो है, पेशेंट रेशियो है, वो बहुत ही कम है।
तो एक डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा ओवरबर्डन है ट्रीटमेंट करने में, रिसर्च के लिए उतना टाइम उसके पास मिल नहीं पाता है, नंबर वन। नंबर टू, ऐसे इंस्टीट्यूशंस भी बहुत कम हैं जो कि डेडिकेटेड रिसर्च कराते हैं, जैसे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में रिसर्च काफ़ी होता है, रिसर्च ओरिएंटेड इंस्टीट्यूट है वो। रेगुलर बेसिस पे हमारे वहाँ पर अलग अलग कैंसर्स के लिए रिसर्च होते हैं। उनके अलावा एम्स में भी है और भी कुछ है, जैसे कि अडियार है, राजीव गांधी, वहाँ पे भी रिसर्च की फैसिलिटी है। लेकिन इतना ज़्यादा पेशेंट ओवरलोड होने की वजह से उन सेम डॉक्टर को पेशेंट भी ट्रीट करना है और रिसर्च में भी हिस्सा लेना है, तो इतना समय नहीं मिल पाता है। आउटसाइड कंट्रीज़ में, दूसरे कंट्रीज़ में क्या है, रिसर्च के लिए अलग से फील्ड है, अलग से डॉक्टर्स है जो सिर्फ रिसर्च देखते हैं, ट्रीटमेंट वाले डॉक्टर्स बिल्कुल अलग हैं। यहाँ इंडिया में दोनों काम सेम डॉक्टर करना पड़ता है, इसलिए भी उतनी अच्छी तरीके से रिसर्च हमारे यहाँ पे नहीं हो पाता है। लेकिन डेफिनेटली इंडिया में अभी भी रिसर्च की बहुत कमी है। इंडियन डेटा हम लोग को मिलता है अगर हम लोग इंडियन पेशेंट्स में रिसर्च करते हैं तो। यूजुअली हम लोग जो कैंसर का ट्रीटमेंट करते हैं वो इधर अमेरिका या फिर यूरोपियन कंट्रीज़ के रिकमेंडेशन या फिर गाइडलाइन से उनके रिसर्च को हम इम्प्लीमेंट करते हैं अपने पेशेंट्स में।
हम्म।
लेकिन हमारा पेशेंट पॉपुलेशन, हमारे पेशेंट का जो बनावट है वो बिल्कुल अलग है। तो इंडियन सिनेरियो में भी रिसर्च की बहुत ही ज़रूरत है अभी।
और कई बार सर ऐसा भी होता है कि अब रिसर्च हुआ मान लीजिए अमेरिका में, तो दवाइयाँ वहाँ के हिसाब से बनी, तो यहाँ आते आते काफ़ी कॉस्टली होती हैं, तो अफोर्ड नहीं कर पाता आदमी। तो वैसे वैसी स्थिति में कैसे फिर आप लोग कन्विंस करते हैं?
वो बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे मान लीजिए कोई नई दवाई अभी आती है तो उसकी जो पेटेंसी, जो कॉपीराइट है तो वो अभी तक उनके पास ही है, तो जब तक वो ख़त्म नहीं होगा तब तक तो कोई और कंपनीज उसको बना नहीं सकती।
हम्म।
तो अगर कुछ नई मेडिसिन हमें इंपोर्ट करानी पड़ती है तो काफ़ी कॉस्टली होता है। जब तक उसकी कॉपीराइट, जब तक उनका जो वो है पीरियड वो ख़त्म नहीं होता तब तक इंडियन जो फार्मा कंपनीज है उसको नहीं बना सकती, तो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। दूसरा ये कि वो जो ड्रग बनता है वो उन पेशेंट्स के लिए बनता है, जैसे मान लीजिए आप जेफ्टिनिब यूज़ करते हैं, टू फिफ्टी एम जी यूज़ करते हैं, तो जेफ्टिनिब कहाँ से आया? ऑब्वियसली डेटा आया फ्रॉम वेस्टर्न कंट्रीज़। उनकी पेशेंट की पॉपुलेशन अगर आप देखेंगे तो उनकी हाइट होती है छः फीट, बिल्ड क्वालिटी हम हमारे कंट्री से बेटर होती है। तो अगर हम फ्लैट डोज दो सौ पचास एम जी का एक दवाई हम यूज़ करते हैं तो उस सौ के जी के पेशेंट में, छः फुट लंबाई के पेशेंट में हम ढाई सौ एम जी यूज़ कर रहे हैं, और हमारे पेशेंट पॉपुलेशन की एवरेज क्या है? पाँच फीट छः इंच, एवरेज वेट क्या होगी? सत्तर के जी। तो उसमें सेम डोज ज़्यादा हो जाएगा, टॉक्सिक हो जाएगा, साइड इफेक्ट इसलिए ज़्यादा होते हैं। तो ये इसलिए ज़रूरी है कि इंडियन पेशेंट पॉपुलेशन में भी ऐसे रिसर्च होनी चाहिए कि डोजिंग क्या होनी चाहिए।
हाँ, ये बड़ा सवाल है सर। आ, सर्जरी में जो हम लोग देखते हैं कि बहुत सारी खबरें छपती हैं कि रोबोटिक सर्जरी हो रही है और कई सारी थेरेपीज़ हैं। सर्जरी में क्या क्या इनोवेशंस हुए हैं और आप लोग क्या क्या अप्लाई कर रहे हैं इंडिया में?
तो अगर मैं सर्जरी की बात करूँ तो इंडिया में तो सर्जरी में इनोवेशन भी हुए हैं।
जैसे मैं बोलूँ कि पहले जो कैंसर की जो सर्जरी होती थी बहुत ही मॉर्बिड होती थी, लेकिन अभी क्या है मिनिमली इन्वेजिव अप्रोच अपनाया जाता है, जिसमें कि एक इंडोस्कोपिक सर्जरी होती है, रोबोटिक सर्जरी होती है। जो रोबोटिक सर्जरी जो कॉस्टली होती है, क्योंकि ये पहले जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि जो मेडिसिन जो बाहर बनती है इंपोर्ट करने में बहुत कॉस्टली हो जाता है, लेकिन हमारे इंडिया में भी एक कंपनी ने रोबोट बनाया है। जो बाहर का जो रोबोट था वो सौ करोड़ में मिलता था, हमारे यहाँ जो रोबोट मिला है सिर्फ दस करोड़ में मिल रहा है।
अरे वाह।
तो डेफिनेटली हमारे इंडिया में बहुत ही तेज़ी से सर्जिकली तो बहुत तेज़ी से रिसर्च हो रहे हैं, इनोवेशन हो रहे हैं। दूसरी बात की जो ओरल कैविटी में जो सर्जरी होती है, जिसको कि एक मैंडबल निकालना होता है, उस मैंडबल को उसी तरह का बनाना जिसको कि कैड कैम टेक्निक बोलते हैं, तो वो भी हमने डेवलप किया है। जैसा पहले था वैसा अभी हम बना कर देते हैं। दूसरी बात की रिसर्च में अगर मैं बोलूँ कि सर्जिकली रिसर्च क्या हुआ है कि जैसा डॉक्टर साहब ने बोला कि जो कीमोथेरेपी में जो मैक्सिमम रिसर्च बाहर हो रहे हैं, लेकिन सर्जिकली हमने ऐसा कुछ रिसर्च किया है जो वर्ल्ड वाइड उसको फॉलो कर रहे हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल दूंगा कि ओरल कैविटी में जो भी आ, आ, कैंसर होते हैं ओरल कैविटी का, उसका नेक डिसेक्शन करना है नहीं करना है, ये करीब तीस सालों से डिबेट चल रहा था और आ, उसको टीएमएस मुंबई ने उसको सॉल्व किया। एक 2004 से लेकर 2015 तक का एक रिसर्च ये रैंडमाइज्ड ट्रायल था और उन्होंने बोला कि नहीं, नेक डिसेक्शन मस्ट है किसी भी ओरल कैंसर में, किसी भी स्टेज का ओरल कैंसर हो उसमें नेक डिसेक्शन करने से सर्वाइवल रेट 25 परसेंट बढ़ जाता है। और ये जो रिसर्च हुआ ये वर्ल्ड वाइड इसको फॉलो कर रहा है। तो surgically definitely we are doing good और फ्यूचर में भी हम आगे करेंगे। दूसरी बात लिक्विड बायोप्सी का, लिक्विड बायोप्सी भी बहुत ही मुंबई, पुणे, दिल्ली में अभी लिक्विड बायोप्सी का बहुत बड़ा रिसर्च चल रहा है, जिसमें आ, मेरे मेंटर हैं डॉक्टर पंकज चतुर्वेदी, वो बहुत ही एक्टिवली इन्वॉल्व हैं। लिक्विड बायोप्सी क्या होता है कि हम आपके ब्लड से निकाल कर हम बता सकते हैं कि आपको कैंसर है कि नहीं, आपका सलाइवा लेकर हम बता सकते हैं कि आपको कैंसर है कि नहीं। तो ये सब रिसर्च अभी चल रहे हैं और अभी मैं बोलूँगा जो लिक्विड बायोप्सी का एक दो ट्रायल हुआ है वो बहुत ही सक्सेसफुल रहा है और फ्यूचर दिख रहा है।
अच्छा सर, बार बार हम लोग ये सवाल आपसे पूछते हैं, पहले ही पूछा है लेकिन फिर पूछेंगे इसलिए कि जो लोग पहले का प्रोग्राम नहीं देखे वो कम से कम समझ जाएँ। जैसे जो जो इलाज करते हैं हम लोग, जैसे ये जानते हैं कीमोथेरेपी एक अच्छी अच्छी थेरेपी है, इम्यूनोथेरेपी है, टारगेटेड थेरेपी है, रेडिएशन होता है, तो ये जो इलाज जो पारंपरिक चीज़ें हैं जो इनोवेट भी हो रही हैं लगातार, तो अ, कैसे ये होता है, किस मरीज में कौन सी थेरेपी काम करेगी ये कैसे तय करते हैं, और फिर उनको कन्विंस करने में जहाँ पे हमारा एक ऐसा समाज है जहाँ पे कई तरह की चीज़ सुझाव अनवांटेड भी आते हैं, तो फिर कैसे कन्विंस करते हैं मरीजों को?
कन्विंस कर पाना तो बहुत मुश्किल होता है। फ्रॉम बिगिनिंग की जब हमें पास कैंसर के पेशेंट आते हैं, उस समय से उनको बताना कि आपको कैंसर हो गया है, हमें लक्षण लग रहे हैं, बायोप्सी करवाइए से लेकर ट्रीटमेंट तक कन्विंस कर पाना बहुत मुश्किल होता है। बायोप्सी में पेशेंट को जब हम बोलेंगे कि आपको जीभ में एक अल्सर हो गया, हमें लग रहा है कि ये कैंसर है, एक टुकड़ा निकालेंगे, जांच के लिए भेजेंगे। उनका कहना ये होता है कि नहीं, हम छुरा लगाएंगे, हम इसका ये करेंगे तो ये बढ़ जाएगा।
हाँ।
तो ये एक मिथ है। तो वहाँ से कन्विंस करते करते फिर हमें उनको सर्जरी के लिए कन्विंस करना, फिर कीमोथेरेपी के लिए कन्विंस करना। लोगों में अभी भी ये धारणा है कि हम कीमोथेरेपी लेंगे तो मर जाएंगे। बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे आते हैं कि हमारे रिलेटिव थे ऐसे जो कीमोथेरेपी लिए मर गए, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। कीमोथेरेपी लेंगे तो बहुत ज़्यादा उल्टी होगी, ऐसा नहीं है। तो आजकल इतनी अच्छी अच्छी दवाइयाँ आ गई इसके सपोर्ट में कि पेशेंट को उल्टियाँ नहीं होती हैं। ऑलमोस्ट हज़ार में किसी एक या दो पेशेंट को अगर उल्टी हो जाए तो वैसा है।
चौवालीस तो मेरी होंगी कीमोथेरेपी।
आपकी देखिए तो कहाँ होती है, नहीं होती है। तो काफ़ी ज़्यादा अभी भी अंधविश्वास लोगों में है फ्रॉम बिगनिंग, तो कन्विंस कर पाना बहुत मुश्किल होता है। पेशेंट का ट्रीटमेंट डिसाइड करने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अलग अलग कैंसर के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट होता है और भी हम बायोप्सी के बाद में फर्दर हम लोग मॉलिक्यूलर टेस्ट वगैरह भी करते हैं, जिसमें कि हमें पता चलता है कि कुछ टारगेट पॉजिटिव आ रहे हैं या नहीं। जैसे कि आपके केस में लंग कैंसर में ई जी एफ आर पॉजिटिव आया, अगर वो पॉजिटिव आता है तो हम लोग फिर उसके लिए टारगेटेड थेरेपी देते हैं। वैसे ही ब्रेस्ट कैंसर में है, हार्मोन रिसेप्टर्स पॉजिटिव आते हैं तो हम हार्मोन थेरेपी देते हैं, टारगेट पॉजिटिव आते हैं तो टारगेटेड थेरेपी देते हैं, लंग कैंसर में इम्यूनोथेरेपी देते हैं। तो अलग अलग कैंसर्स के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल हैं और extra treatment apart from chemotherapy. Chemotherapy तो एक जनरलाइज ट्रीटमेंट है जो कि सब में आता है, लेकिन कुछ स्पेसिफिक अगर हमें किसी कैंसर के लिए देना है तो और फर्दर टेस्ट, मॉलिक्यूलर जांच, ये सब करने के बाद में और ऑप्शंस आते हैं। एक और मैं पॉइंट ऐड करना चाहूँगा, जैसे डॉक्टर मदन ने बताया कि हेड एंड नेक कैंसर में वर्ल्ड वाइड रिकॉग्निशन मिला टाटा कैंसर हॉस्पिटल से, बिल्कुल सही बात है, वो काफ़ी ज़्यादा एक, एक लैंडमार्क स्टडी थी। वैसे ही रिसेंटली अभी हम लोगों ने, मैं भी उस स्टडी का हिस्सा था, कि इम्यूनोथेरेपी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मैं पार्ट आपको बता रहा हूँ कि इम्यूनोथेरेपी का कॉस्ट, क्योंकि अभी इंडिया में बनना शुरू नहीं हुआ है, एक महीने का कॉस्ट करीब करीब तीन से चार लाख रुपए का होता है। इम्यूनोथेरेपी का रोल ऑलमोस्ट हर कैंसर में है, मुंह का कैंसर, लंग का कैंसर, पेशाब की थैली का कैंसर, इसोफेगस का कैंसर, कोलन कैंसर, हर जगह है। कॉस्ट चार लाख रुपए महीना। आप बताइए कि सौ में से कितने इंडियन पेशेंट्स ले पाएंगे?
काफ़ी।
शायद एक।
हम्म।
तो अभी टाटा ने क्या किया कि हम लोगों ने क्या किया कि क्या हम लोग लो डोज इम्यूनोथेरेपी, यानी कि इम्यूनोथेरेपी का बहुत ही लो डोज में अलॉन्ग विथ साथ में हम कीमोथेरेपी भी ऐड करके एक मिक्सचर बना करके अगर हम पेशेंट को देते हैं तो क्या फ़ायदा होता है। हमने देखा कि हाँ ये फ़ायदा होता है। तो उससे क्या हो गया, कॉस्ट ड्रास्टिकली कम हो गया।
जो मंथली कॉस्ट चार लाख जाता था वो चालीस हज़ार हो गया। तो अब इससे क्या है कि almost sixty seventy percent of patients ये ले पा रहे हैं, फ़ायदा भी अच्छा हो रहा है। तो अगेन ये रिकॉग्निशन भी हमें मिली है वर्ल्ड वाइड। तो डेफिनेटली हम लोग रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आगे बढ़ रहे हैं।
अच्छा सर, जैसे एज का फैक्टर भी लोग बात करते हैं कि मैं ठीक है, मुझे जब कैंसर हुआ, मुझे डॉक्टर्स ने भी कहा, आप जैसे लोगों ने कि ठीक है आपकी उम्र कम है तो थोड़ा अच्छा होना चाहिए, और कई बार क्या होता है जब उम्र ज़्यादा है तो फिर होता है कि नहीं इसमें थोड़ा सा रिस्क है। क्या एज का फैक्टर भी काम करता है ट्रीटमेंट में या सर्जरी में?
बिल्कुल, age is the important factor. देखिए, जब अगर यंग एज होता है तो उसमें क्या होता है कि जो हमारी जो जेनेटिक स्टेबिलिटी है बहुत अच्छी रहती है, तो उस पर क्या होता है जो मेडिसिन होते हैं अच्छा काम करता है। सर्जिकली जो मॉर्बिडिटी होती है बहुत कम होता है, अच्छे से टॉलरेट कर लेता है वो, बड़ी बड़ी सर्जरी अच्छे से निकल लेगा। लेकिन ये वही ओल्ड एज में आईसीयू स्टे, वेंटिलेटर, बहुत सारी मॉर्बिडिटी भी बढ़ जाते हैं। तीसरा जो अ, ये ऑप्शन होता है रेडियोथेरेपी का। रेडियोथेरेपी भी यंग एज बहुत अच्छे से टॉलरेट कर लेते हैं, क्योंकि आफ्टर गिविंग द रेडियोथेरेपी बहुत म्यूकोसाइटिस होते हैं, तो उससे क्या होता है खाने पीने में दिक्कत हो जाता है। तो ओल्ड एज में वो ऑलरेडी उनके जो मसल्स वगैरह बहुत लूज होते हैं, बहुत वीक होते हैं। लेकिन यंग एज में क्या होता है कि म्यूकोसाइटिस होने के बाद भी उनके मसल्स इतने स्ट्रांग होते हैं कि वो अच्छे से खाना पीना खा लेते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो ट्रीटमेंट जो होता है डिले नहीं होता है, कोई गैप नहीं होता है। ट्रीटमेंट जैसे होना चाहिए, जिस गति से होना चाहिए उस गति से होता है। तो यंग एज बहुत अच्छा करते हैं इन बनस्पत टू ओल्ड एज।
अच्छा सर, एक चीज़ समझाइए, जैसे हम लोग कहते हैं कि रिसर्च होना, एक होता है क्लिनिकल ट्रायल होना, तो आम धारणा एक मरीज के तौर पर जो मैं समझ पाता हूँ यह है कि ठीक है कोई रिसर्च हुआ, उसका क्लिनिकल ट्रायल करते हैं, अप्रूवल मिलता है, फिर दवा मार्केट में जाता है। क्या फ़र्क है, एग्जैक्ट क्या स्थिति है, क्लिनिकल ट्रायल क्या है, रिसर्च क्या है?
तो क्लिनिकल ट्रायल ना चार फेजेस में होते हैं, फेज़ वन, टू, थ्री, फोर, ठीक है। फेज़ वन में सबसे पहले हम देखते हैं, मान लीजिए कोई नई दवाई हमें देखनी है, ठीक है, कोई नया दवाई हमने सोचा कि चलो भाई इस टारगेट में हम ये न्यू मेडिसिन जो है उसको ये काम करता है या नहीं। तो फेज़ वन में देखते हैं कि इसका मैक्सिमम टॉलरेंस डोज क्या है। तो हम कुछ ऐसे पाँच दस ऐसे फिट पेशेंट्स लिए और उसको हमने मैक्सिमम डोज देना शुरू किया। तो मान लीजिए कोई मेडिसिन है ए, उसको हमने टेन एम जी से शुरू किया, फिर देखा नहीं कोई साइड इफेक्ट नहीं हो रहा, फिर बीस दिया, फिर तीस दिया, फिर चालीस दिया। अच्छा चालीस में देखा कि साइड इफेक्ट होना शुरू हुआ तो वो वहीं तक रोक देंगे उसको, ठीक है। तो वो फेज़ वन ट्रायल हो गया। फेज़ टू में फिर कुछ और पेशेंट्स को हम लेते हैं, पचास साठ पेशेंट्स और लेंगे, सौ पेशेंट और लेंगे, फिर उसमें हम देखते हैं साइड इफेक्ट्स क्या क्या हो रहे हैं इसमें। तो साइड इफेक्ट्स देखने का हो गया वो फेज़ टू। फेज़ थ्री में फिर क्या लेते हैं, फिर हम डिजीज़ पेशेंट्स को लेना शुरू करते हैं। तो अभी हमें पता चल गया कि मैक्सिमम डोज कितना होना चाहिए, पेशेंट को साइड इफेक्ट्स क्या क्या हो रहे हैं। और फेज़ थ्री में अब हम कैंसर पेशेंट्स पे वो मेडिसिन कितनी इफेक्टिव है, अभी तक हम फिट पेशेंट्स पे देख रहे थे, अब हम कैंसर पेशेंट में देखेंगे कितनी इफेक्टिव है। तो अभी तक जो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट पहले था उसके कंपैरिजन में नई दवाई जो आई है तो उसको हम लोग कंपेयर करते हैं फेज़ थ्री ट्रायल में। तो सौ पेशेंट्स को हमने ले लिया, मान लीजिए स्टैंडर्ड आर्म जो था, सौ पेशेंट्स को हमने ले लिया न्यूअर आर्म में, और फिर उसको हम लोग आउटकम देखेंगे मे बी आफ्टर एक साल दो साल ये कैसा वो कर रहा है।
हम्म।
अगर वो अच्छा करता है in comparison to standard arm तो इसका मतलब है कि वो बेहतर है, उसको अब यूज़ किया जा सकता है पेशेंट्स में। तो फिर वो डेटा आता है और हम लोग फेज़ थ्री डेटा पे ही अपना ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल को चेंज करते हैं। रिकमेंडेशन भी फेज़ थ्री डेटा के बाद ही आता है। फेज़ फोर होता है जब वो मेडिसिन मार्केट में आ गई है और अब लाखों मरीज उसको लेना शुरू किए, क्योंकि फेज़ थ्री में तो हमने फिर भी कितना पेशेंट्स देखे, 500 पेशेंट्स हमने लिए।
हम्म हम्म।
अब फेज़ फोर में तो लाखों पेशेंट्स ले रहे हैं, तो नए नए साइड इफेक्ट्स फिर फेज़ फोर में हमें पता चलते हैं जो कि फेज़ थ्री में नहीं देख रहे थे। तो इस तरीके का वन टू थ्री फोर ये फेजेस होते हैं किसी भी नई मेडिसिन के। वैसे ही पुराने कम जो ट्रीटमेंट है उसके कंपोजिशन को भी हम चेंज कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि low dose immunotherapy already immunotherapy market में है, कीमोथेरेपी भी मार्केट में है, उन दोनों का कॉम्बिनेशन चेक करने के लिए हमने एक आर्म ये बना दिया और एक आर्म हमने रख लिया पुराने मेडिसिन को।
जी जी।
तो वैसा भी ट्रायल्स होता है, नई मेडिसिन भी चेक करते हैं, पुराने मेडिसिन का कॉम्पोजिशन भी चेक करते हैं।
अच्छा सर ये जैसे सर्जरी को लेके जो आम धारणा होती है, जैसे कैंसर हुआ तो आदमी सोचता है नहीं आज जाएंगे मेरा कोई पैरवी करा के कल सर्जरी करवा दीजिए। तो ये जो सर्जरी को लेके जो हड़बड़ी है ये कितनी जायज़ है, क्या इससे फ़र्क भी पड़ता है या कैसे मैनेज होता है?
हाँ, लोगों में ये धारणा होती है कि एक बार कैंसर हो गया और अगर उसका ऑप्शन सर्जरी है तो जितना जल्दी से जल्दी उसको निकाल दिया जाए। तो ऐसा नहीं है कि मतलब कि कल का कल ही करना है। अगर हाँ, ये है जल्दी करना है, डिले नहीं करना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सप्ताह दिन में हो रहा है तो इट्स ओके. ऐसा नहीं है कि मतलब कि फास्ट होकर कहीं और गलत डिसीजन ले लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। सर्जरी आप एक सप्ताह दस दिन के अंदर में करवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन हाँ, अगर मैं एक स्टडी बताना चाहूँ, जो कैंसर सेल्स होते हैं वो डेली बढ़ते हैं और कोई कैंसर सेल ऐसे देखे गए हैं जो एक दिन में आठ परसेंट भी बढ़ते हैं।
हम्म।
तो या इसे हमें सीरियसली लेना चाहिए, लेकिन ये नहीं कि कोई हड़बड़ी नहीं है, कि कोई हड़बड़ी नहीं करनी चाहिए कि हमने आज हम आए हैं मेरा कल आप सर्जरी कर दो, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
आप सप्ताह दिन दस दिन का टाइम ले सकते हैं।
मतलब आप बहुत हड़बड़ी में ना रहें, डॉक्टर्स बता देते हैं कि क्या फैक्ट है।
बहुत हड़बड़ी मना रहे हैं।
ठीक है सर, ये जनरली जब ट्रीटमेंट की बात आती है कैंसर की, और हम लोग जब छोटे शहर में, तो क्योंकि भारत की ज़्यादातर आबादी तो छोटे शहर, शहर आदमी दिल्ली मुंबई में या कलकत्ता में नहीं है या वेलोर में या कहीं भी, तो कहीं ना कहीं बाहर जाना होता है इलाज के लिए, और अपने शहर में ऑप्शंस कम होते हैं। आप लोगों ने यहाँ मुंबई कैंसर सेंटर खोला जिसमें लोग जा रहे हैं, ट्रीटमेंट भी ले रहे हैं। आप दोनों एक प्रतिष्ठित अस्पताल से आपका ताल्लुक है, उसमें लोग जाते हैं। छोटे शहरों में अवेलेबिलिटी हो कैंसर के इलाज की, आ, इसमें कहाँ अड़चन आती है, कहाँ दिक्कतें होती है? जैसे क्या मशीनें कॉस्टली हैं, क्या लोग नहीं आ पाते, क्या दिक्कत होती है?
प्रॉब्लम क्या है सर कि अभी रांची में जब से मैं ऑलमोस्ट आए हुए मुझे डेढ़ साल से ऊपर हो गया, तो रांची में आज की डेट में वो सारे ट्रीटमेंट्स पॉसिबल है जो कि मुंबई या दिल्ली में है। कुछ को मैं बोलूँ अगर कुछ बहुत ही स्पेशल कुछ ल्यूटेशियम थेरेपी या कुछ ऐसा रेडियो आयोडीन थेरेपी जो कि आउटसाइड रांची में है, लेकिन ऑलमोस्ट वो 95% ऑफ ट्रीटमेंट जो कि मुंबई में मिलता है, दिल्ली में मिलता है, कॉमन ट्रीटमेंट वो रांची में अवेलेबल है। प्रॉब्लम है सर ट्रस्ट का इशू है।
हम्म।
लोगों में अभी भी विश्वास नहीं है कि क्या रांची में इसका इलाज संभव है। लोग मेरे पास मुंबई से रेफ़र होकर आते हैं, वेलोर से रेफ़र होकर आते हैं, हैदराबाद से रेफ़र होकर मेरे को पेशेंट ऐसा डॉक्टर बोलते थे कि आइए डॉक्टर गुंजे से मिल लीजिए। लोग मुझे फ़ोन में पूछते कि क्या सर ये ट्रीटमेंट कीमोथेरेपी वहाँ हो जाएगा, क्या दवाई मिलती है, मतलब आप लोग करते हैं, इतना आपको आता है? मतलब ये अभी भी धारणा है कि शायद रांची शहर में, रांची जो कि राजधानी है झारखंड की, उसमें अभी भी ये ट्रीटमेंट संभव है। लेकिन हाँ, जब वो आते हैं, जब उनका इलाज शुरू होता है, तो फिर वो फिर वापस मुंबई, दिल्ली या फिर वेलोर जाने नहीं चाहते हैं कि कौन इतना समय और पैसा ख़राब करेगा, ट्रीटमेंट यहाँ पर है। लेकिन सर ये अभी भी अंधविश्वास है, वो अंधविश्वास नहीं कहेंगे, ट्रस्ट इश्यूज़ हैं, लोगों में अभी भी वो विश्वास नहीं है कि यहाँ के डॉक्टर्स ये कर सकते हैं। लेकिन सर 95% ट्रीटमेंट है यहाँ पर।
अच्छा सर, एक ही और सवाल है, जो सपोर्टिव सिस्टम है, जैसे क्या होता है कि जो आदमी मरीज हो जाता है उसको कई तरह के सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, फिनेंशियली भी, फैमिली का सपोर्ट भी, सोशली भी, ट्रस्ट जो होता है लोगों का, जो ट्रस्ट काम करते हैं एन जी ओज़, उनका सपोर्ट। अपने यहाँ झारखंड में क्या उस तरह का कोई माहौल है, अगर है तो किस स्टेटस में?
सर ट्रस्ट तो यहाँ पर वैसा नहीं है, आ, बहुत कोई ऐसी संस्था नहीं है जो आगे आकर के मदद करती है। झारखंड सर आपको भी पता है कि बहुत ही डेवलप्ड स्टेट में नहीं आता है, पुअर स्टेट में आता है ये, तो वैसी कोई वैसे लोग नहीं है जो आगे आके मदद करते हैं। लेकिन हाँ ये है कि सरकारी मदद मिलती है लोगों को। झारखंड सरकार सर इसके लिए काफ़ी अच्छा मुहिम कर रही है। टेन लाख तो सर आपको भी पता है, दस लाख जो मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना से कैंसर पेशेंट्स को मिल रहा है, जिसमें सर्जरी, कीमोथेरेपी, रेडिएशन सब कुछ मिल जा रहा है उसमें। अभी शायद मुख्यमंत्री सरकार जो अभी जो सरकार है वो 25 लाख तक का भी मदद कर रही है Tata cancer centre के लिए, तो कलकत्ता के लिए।
हाँ, Tata cancer centre कलकत्ता वाले से।
तो है सर मिनिमम टेन लाख तो मिल जा रहे हैं कैंसर पेशेंट के लिए। ऑलमोस्ट सर ऑल ट्रीटमेंट तो टेन लाख के अंदर पॉसिबल है।
हम्म।
तो सरकारी मदद, आयुष्मान भारत, ये दोनों चीज़ें हैं। मैक्सिमम सर नब्बे पंचानवे प्रतिशत कैंसर के मरीज इसका फ़ायदा आराम से उठा सकते हैं और मैक्सिमम दवाइयाँ इसमें ले सकते हैं। तो किसी और ट्रस्ट या एन जी ओज़ की ज़रूरत भी हमारे हिसाब से नहीं पड़ती है हमारे आए दिन के इसमें क्लिनिक में।
अच्छा सर, बर्डन कितना है, किस तरह के कैंसर हो रहे हैं झारखंड में लोगों को, किस तरह के मरीज ज़्यादा आते हैं?
तो झारखंड में मैं बोलूँ डेटा की बात करूँ तो डेटा के अनुसार पचास हज़ार एवरी ईयर होते हैं। ये मैं डेटा बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे कैंसर अनरिपोर्टेड होते हैं, तो कहीं ज़्यादा है।
हाँ। हम्म।
और इसमें मैं सब साइट की बात करूँ तो मोस्ट कॉमन जो है कैंसर वो मुंह का कैंसर है। तीस परसेंट मुंह के कैंसर से ग्रसित है। बाकी दूसरे नंबर पे एक ब्रेस्ट है एंड दूसरा सर्वाइकल कैंसर है, जो दोनों महिलाओं का कैंसर है। और ती, तीसरे नंबर पे आता है गॉल ब्लाडर का। हमारे यहाँ गॉल ब्लाडर भी कैंसर का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है। और उसके बाद फिर जीआई कैंसर्स आते हैं। तो ओवरऑल देखूँ तो most commonly head neck cancer है, उसके बाद रेस्ट ऑफ द कैंसर्स हैं। एंड इटियोलॉजी की बात करूँ तो सबसे मोस्ट कॉमन जो है इटियोलॉजी टोबैको प्रोडक्ट्स है। अगर मुंह का कैंसर मैं बोलूँ, दस मरीज आ रहे हैं तो उसमें से मैं कह सकता हूँ कि आठ मरीज टोबैको ले रहे थे। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मैं इस आठ मरीज को अवेयरनेस जगा कर कि आप टोबैको ना लो, इसको रोका जा सकता है। इस कैंसर, वो जो ओरल कैंसर अभी बहुत ज़्यादा है, इसको रोका जा सकता है। तो ये सब पर हमें फोकस करना है, प्रिवेंशन पे ज़्यादा फोकस करना है।
जैसे मैं कहीं पढ़ रहा था कि अभी हाल ही में पढ़ रहा था, मेरी भी धारणा थी कि नहीं कसैली खाने से कुछ नहीं होता है, बाद में उसमें कार्सिनोमा का एजेंट है।
नहीं नहीं नहीं, कसैली खाने से भी कैंसर होता है, उसमें भी कार्सिनोजन पाए जाते हैं और ये स्टडी में पाया भी गया है, ये प्रूवन फैक्ट है।
सर ये जो जो लोग कीमोथेरेपी के लिए आते हैं, जैसे मुझे ये बताना चाहिए यहाँ कि मैं भी कैंसर का पेशेंट हूँ, पहले भी बताया कार्यक्रमों में, मुझे लंग कैंसर स्टेज फोर का है और मैं पिछले पौने तीन साल से डॉक्टरों के इलाज से सर्वाइव कर रहा हूँ अच्छी तरह। चौवालीस बार मेरी कीमोथेरेपी हुई है और मैं आपके सामने बैठा हूँ, तो आप देख सकते हैं। कीमोथेरेपी को लेके जो धारणा है पारंपरिक कि बड़ा साइड इफेक्ट और ये और वो फलाना ढिमाका, मुझसे लोग पूछते हैं, मैं कहता हूँ भाई मैं तो जाता हूँ, मेरी रूटीन है। कई बार मैं लिखता हूँ कि मैं सी सी डी या बरिस्ता से घूम के आ रहा हूँ। कीमोथेरेपी को लेकर इतना लैकुना क्यों है, कहाँ पे दिक्कत हो जाती है कि लोग समझ नहीं पाते कहाँ दिक्कत हो जाती है। सब मेरा इम्यूनोथेरेपी करवा देते हैं जब उनको पता है कि उनके वाले में इम्यूनोथेरेपी काम नहीं करेगी, उनको इम्यूनोथेरेपी चाहिए क्योंकि उन्होंने कहीं से सुन लिया कि इससे ठीक हो जाता है।
सर कीमोथेरेपी तो अभी डेवलपमेंट काफ़ी हो गया है, दवाइयाँ काफ़ी अच्छी अच्छी आ गई हैं कि साइड इफ़ेक्ट्स काफ़ी कम होने लगे हैं। लेकिन जो उनका सुना हुआ है, उनके परिवार में किसी को कैंसर हुआ, उनके पड़ोस में किसी को हुआ, उनके समाज में किसी को हुआ, तो ऐसा हुआ पेशेंट कीमोथेरेपी लेने से मर गया, तो ऐसा नहीं है सर। कीमोथेरेपी तो काफ़ी सेफ़ है आज के डेट में। बहुत ही कम पेशेंट्स हैं जिस सौ में से एक या दो पेशेंट होंगे जिनको कोई ऐसा major grade three four side effects होता है। अदरवाइज़ 95 परसेंट पेशेंट्स तो आराम से कीमोथेरेपी निकाल लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता।
अच्छा, और एक आम आदमी को जब आ, मतलब कोई भी बीमारी हो गई है, वो बीमारी कैंसर ही है, आ, इसका पता लगाने के लिए एक आम आदमी को क्या करना चाहिए?
सर अगर ज़रा सा भी आपको लक्षण लग रहे हैं, जैसे कोई आ, कोई लंबे समय तक घाव रह गया है, चाहे वो मुंह पे हो, चाहे वो पैर हाथ कहीं भी हो, या फिर कोई गठान है, कोई लंप है, अगर कोई स्वेलिंग अगर लंबे समय से आपकी हो रही है, वो साइज़ में बढ़ रहा है और उसका आकार अजीब सा हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है, उसके कलर में चेंजेस आ रहे हैं, तो ये कैंसर का लक्षण हो सकते हैं। आपको अगर भूख कम लग रही है, आपका वजन कम हो रहा है, तो ये कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। आपको कहीं से अ-, अनियमित तरीके से खून आना, खांसी में खून आना या लैट्रिन में खून आना, तो ये कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। तो इन सब चीज़ों के लिए आप डॉक्टर के पास जाइए। बेसिक जो, अ, अ, इन्वेस्टिगेशन जांच होती है वो कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं और कुछ अगर ज़रूरत पड़ी तो सीटी स्कैन वगैरह करके हम लोग बेसिक पता कर सकते हैं कि कैंसर दिख रहा है। अगर कंफर्म करना है तो एफ एन ए सी या बायोप्सी की ज़रूरत पड़ती है, जिससे हम लोग कैंसर कंफर्म करते हैं।
जैसे बायोप्सी पहले जब यहाँ पे लोग कराते थे तो उनकी रिपोर्ट बाहर भेजी जाती थी, फिर रिपोर्ट वो आती थी, सात आठ दिनों का वक्त लगता था। अब क्या सिचुएशन है?
सर अभी हम लोग बायोप्सी तो इन हाउस कर रहे हैं, रांची में बायोप्सी होती है। हाँ, कुछ अगर कुछ बड़ा कुछ कंफर्मेशन के लिए इम्यूनोहिस्टोकेमिस्ट्री करके एक जांच होती है, आईएचसी कहते हैं, अगर वो हमें करना है तो आज की डेट में भी हमें उसको बाहर ही भेजना पड़ता है। लेकिन मैक्सिमम चीज़ें जो है कंफर्मेशन के लिए हम इधर ही रांची में ही कर पा रहे हैं सर, और वो तीन से चार दिन में रिपोर्ट हमारे पास रेडी हो जाती है।
ठीक है, अब मेरे पास सिर्फ दो मिनट का वक्त है, मैं एक मिनट का सवाल आपसे लूँगा, एक मिनट गुंजेश बाबू से। सर लास्ट में कोई सवाल नहीं मेरा, आप क्या सजेस्ट करना चाहेंगे मरीजों को?
मैं यही सजेस्ट करना चाहूँगा कि बहुत सारे कैंसर को प्रिवेंट किया जा सकता है, सिर्फ अवेयरनेस की ज़रूरत है। और मैं झारखंड की बात करूँ तो अभी झारखंड में सारे तरह के ट्रीटमेंट कैंसर की अवेलेबल है। आप डॉक्टरों पर विश्वास करना शुरू कीजिए, आप देखिए आपका ट्रीटमेंट कितना अच्छा हो।
मुंबई कैंसर सेंटर के बारे में बताइए।
तो मुंबई कैंसर सेंटर हम लोगों ने इस तरह क्लिनिक शुरू किया है जहाँ पर डे केयर और माइनर ओटी की सुविधा उपलब्ध है। मैं, डॉक्टर मदन, डॉक्टर सुरेश हैं जो कि वहाँ पर सेवा दे रहे हैं, और वहाँ पर सर ट्रीटमेंट कीमोथेरेपी सारी इम्यूनोथेरेपी, टारगेटेड थेरेपी हम लोग कर रहे हैं। और बहुत अच्छी बात बोली है कि भरोसा करना सीखिए, हम लोगों पे भरोसा करेंगे तो शायद घर के आसपास ही हम लोग ट्रीटमेंट जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। मैं मोस्टली एडवांस कैंसर पेशेंट्स देखता हूँ, मेरे पास स्टेज फोर के कैंसर पेशेंट्स ज़्यादा आते हैं। तो मैं कहना चाहूँगा कि कुछ कैंसर पेशेंट्स ऐसे हैं स्टेज फोर होने के बावजूद भी हम लोग उनको चार साल पाँच साल तक विथ ट्रीटमेंट और सर्वाइवल दे सकते हैं और लाइफ दे सकते हैं, गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ।
चलिए, आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, ऐसे मरीजों की सेवा करिए। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो बातचीत उन लोगों ने की है, इनमें उन सवालों को लिया होगा जो सवाल आपके मन में उठते होंगे। और मैं खुद भी कैंसर का मरीज हूँ तो दावे के साथ कह सकता हूँ कि मैं खुद भी ठीक हूँ। देखिए, चौवालीस कीमोथेरेपी के बाद और मेरी टारगेटेड थेरेपी भी होती है, तो डरने का मामला नहीं है कैंसर से, आ, इससे जूझने का मामला है, इसको फेस करने का मामला है। और जब सुविधा उपलब्ध है कराची में तो आप अपने खर्चे बचा सकते हैं बाहर जाने के। और मुझे अब इस कार्यक्रम को रोकने की इजाज़त दीजिए। अगले के सप्ताह इसी दिन इसी वक्त आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।